सोलन में योग भार्टी दोरा मासिक योग बर्ट का आयोजन किया जा रहा है ये जानकारी योग भार्टी हिमाजल के प्रांत उपाधेक्ष गुर्दीप साहनी ने दी इस योग बर्ट का आयोजन सोलन के पुराने उपाइक कालेल में आयोजन किया जाएगा इस बर्ग में शेहरवासियों को सरल योग सिखाया जाएगा ताकि बे उसे घर के सदुस्यों को भी सिखा सके इस बर्ग का मुख्य उदेश्य समाज को योग के माधिम से स्वस्त बनाना है सोलन में योग बारती द्वारा मासिक योग बर्ग का आयोजित किया जायेगा इस बर्ग में शहरवासियों को सरल योग सिखाया जायेगा ताकि वे उसे गर के सदस्यों को भी सिखा सकें इस बर्ग का मुख्योदेशया समाज को योग के मादिल से स्वास्त बनाना है ये योग बर्ग 30 जनवरी से आरंब होगा जिसमें महलाओं, पुर्षों और युवाओं को योग के मैतबून टिप्स दे जाएंगे अधिक चानकरी देते हुए योग बारती हिमाचल के प्रांत उपादेख्ष गुर्दीप साहनी ने बताया कि सोलन शेहरवास्तियों के लिए 30 जनवरी से योग बारती मासिक योग बर्ग का आयोजन करने जा रहा है इस योग शिविर का शुवा रम उपायुक्त सोलन केसी च रहा है जिस योग में महारत हासल कर चुके योग गुरू लोगों को मारत दशन करेंगे और योग करने की विदी से अबगत करवाएंगे हमारी संस्ता योग भारती सोलन में 30 जनवरी बसंत पंचमी के दिन एक वर्ग का आयोजन करने जा रही है जो पुरा महिना भर चलेगा इसका प्रारंब केसी चवन उपायुकत सोलन करेंगे इसमें शाम को पांस से छे मातरी शक्ती के लिए जिसमें महिलाएं भाग लेंगी और छे से साथ अभ्यार थी जो लोग अलड़ी प्रैक्टिस कर रहे हैं योगा की उनके लिए वर्ग रहेगा एक घंटे का और फिर साथ से आठ जिनोंने नए शुरुआत करनी है योगा भ्यास की उनके लिए वर्ग रहेगा तो इसमें 500 रुपे शुलक रहेगा इसमें पहले दिन 30 जनुरी के दिनी रिजिस्ट्रेशन का दिन रहेगा उस दिन रिजिस्ट्रेशन की जाएगी और इसमें हमारे बहुत योग्या पर शिक्षक इसमें भाग लेंगे महिलाओं के लिए महिला पर शिक्षक रहेंगी उनकी पतनी मालाजी रहेंगी ये सब लोग उपलब्ध रहेंगे और सोलन निवासियों के लिए एक बहुत ये सुनहरा अफसर है और हमारा निवेदन आगरह रहेगा सबी से कि सब लोग इस अफसर का लाब उठाएं लाइफ स्टाइल में डिस्रिबंस हुआ है परकार की बिमारियां गुटने का दर्द इस परकार की जो चीजें रहेंगी उनको बिमारियों से इनको अफ़गत कराया जाए नैचुरोपैथी के द्वारा उनको विधियां बताई जाएंगे तो ये था आज़न पर का कारिक्रम कल फिर हाजर होंगे नहीं कत्विधी के साथ आप ऐसे ही जुड़े रहे है अश्री के साथ मुश्कार